हेलो नमस्कार, मेरा नाम है ऋतब्रत। अपने पास है tata tiago का XT rhythm वेरिएंट। बहुत एक अच्छा वेल फॉर मनी वेरिएंट रहने वाला है। On Road Price की बात करें seven lakh fifty thousand petrol manual का यहाँ पे प्राइस रहेगा। मैं कहूँगा बेसिकली अगर आप सेफ्टी के साथ फीचर और एक वेल फॉर मनी कार चाहते हो ना, आ जाओ, दिखा दूंगा। डिटेल में आज बात करेंगे क्या क्या फीचर आपको देखने में मिलता है और स्पेस कैसा है, मटेरियल कैसा है, सब चीज़ों के बारे में। तो जो चाबी है वो कुछ ऐसा आपको जो है फोल्डेबल यहाँ पे रहने वाला है। एक फर्स्ट लुक बेसिकली जो है ऐसा रहने वाला है। स्पेशल thanks कहूँगा चंपक Tata Motors Bongaigaon को ये वीडियो में शूट करने देने के लिए। कोई भी टाटा कार के लिए लोन ईएमआई ऑफर के लिए आज ही कॉल कर सकते हो। स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको जो है नंबर देखने में मिल जाएगा। सबसे पहले आप यहाँ से जो है अनलॉक कर सकते हैं, इंडिकेटर्स यहाँ पे जल जाता है ऑब्वियसली। फ्रंट लुक जो है ना टियागो का बहुत अच्छा लगता है और ख़ास करके वाइट के साथ कई जगह पे ये जो ब्लैक है, पियानो ब्लैक, ये वाला पियानो ब्लैक बहुत अच्छा लगता है। और लाइट जो है आपको नॉर्मल हेलोजन के साथ ही है। फॉग लाइट आपको जो है इस वेरिएंट में नहीं है। मुझे लगता है इस बजट में टियागो में फॉग लाइट एक आना चाहिए था। बाकी यहाँ पे पियानो ब्लैक और ग्रिल जो है बहुत अच्छा लगता है। ग्राउंड क्लियरेंस भी टियागो का एक प्लस रहता है अगर आप कंपेयर स्विफ्ट के साथ भी करते हैं। हमने यहाँ पे रखा है फिर भी आप देख सकते हो। तो ये एक चीज़ यहाँ पे रहने वाला है। ऑटोमेटिक लॉक जो है कार हो जाता है, तो सेफ्टी वाला चीज़ यहाँ पे भी आपको देखने में मिलता है। बाकी ग्लास एरिया जो है ना टियागो का, ये भी आपको एक प्लस देता है क्योंकि वाइडर ग्ला, जो ग्लास है वो देखने में मिलता है। ये वाला डिज़ाइन बोनेट का ये जो लाइन्स है ना, अच्छा लगता है। जब आप आ रहे हो चेक करना ये सब चीज़ें। ये जो बॉडी लाइन्स है साइड से एक बहुत अच्छा कर्व डिज़ाइन आपको दे देता है। व्हील्स में चले आते हैं तो 14 इंचेस का ये है और ये ना स्टील व्हील है, बट देख के बिल्कुल एलॉय लगता है तो प्लस रहेगा। बाकी फ्रंट में डिस्क है, A B S C B D, वो सब चीज़ें आपको ऑब्वियसली देखने में मिलता है। बाकी इंडिकेटर आपने तो देखा ही है। उसी के साथ साइड से जो एक लुक है वो कुछ ऐसा है, बॉडी कलर के अंदर ही जो आपका डोर हैंडल्स है वो देखने में मिलता है। पीछे जो लाइट्स है वो नॉर्मल जो हेलोजन वाला सेटअप है वो आपको यहाँ पे देखने में मिलता है। उसी के साथ कुछ ऐसा लुक है। अब एक चीज़ मुझे ना इसका ख़राब लगता है, डिफॉगर जो है इस बजट में भी नहीं है। बलेनो बेस में है, स्विफ्ट में भी आपको मिल ही जाता है। बाकी हाई स्टॉप ब्रेक लाइट जो है वो देखने में मिलता है। टियागो का यहाँ पे बैजिंग है, कैमरा आपको दिया गया है लेकिन इसको ना आप यहाँ से नहीं खोल सकते। अब ये <laughs> वाला चीज़ ख़राब लगता है। चाबी से ऑब्वियसली आप यहाँ पे जो है कार को खोल तो सकते ही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से भी आप जो है खोल सकते हो। तो ये एक चीज़, बूट अगर आप चेक करते हैं तो पोस्टल ट्रे ऑब्वियसली आपको दिया गया है और अच्छा खासा बूट स्पेस है, तो उसमें कोई कंप्लेन नहीं रहेगा। और नीचे जो है स्पेयर टायर आपको यहाँ पे दिया जाता है, सेम ही साइज़ का 14 इंचेस का ही है। आ, लेकिन बूट जो है ना थोड़ा सा अगर आप स्विफ्ट के साथ आई टेन के साथ कंपेयर करोगे तो छोटा लगता है। पीछे एक बार स्पेस चेक करते हैं। ड्राइविंग सीट को ना मेरे अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे एडजस्ट करके रखा है। सबसे पहले तो जैसे ही आप अंदर आते हैं जो लुक है वो कुछ ऐसा है, क्योंकि डुअल टोन और लाइट कलर ज़्यादा है ना तो थोड़ा सा स्पेशियस लगता है, लेकिन फिक्स्ड हेडरेस्ट नहीं आता मुझे पसंद।
और आपको भी शायद नहीं आता होगा। बाकी यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो ये जो है ब्लैक यूनिट है, इसका क्वालिटी भी ठीक है पहले से अगर आप बात करें। बाकी यहाँ पे भी टेक्सचर प्लास्टिक है, बट ये हार्ड प्लास्टिक जो है आपको देखने में मिलता है। बॉटल आप यहाँ पे आराम से रख सकते हैं। आ, उसी के साथ अगर मैं अंदर आ जाऊँ तो कंफर्टेबली मैं यहाँ पे बैठ सकता हूँ। यहाँ पे एलईडी लाइट्स है। देखिए कैबिन की बात करें ना तो काफ़ी एरी आपको फील होता है। इसका रीज़न है विंडो लाइंस। अगर आप यहाँ पे आई टेन के साथ भी कंपेयर करोगे तो इसका विंडो लाइन है नीचे है, तो ग्लास एरिया वाइडर की वजह से काफ़ी एक मस्त आपको जो है फील आता है। उसी के साथ अगर मैं यहाँ पे विजिबिलिटी की बात करूँ, बहुत अमेजिंग आपको जो है देखने में मिल जाता है। और यहाँ पे जो है अच्छा खासा मेरे पास लेग रूम है, तो वो भी एक प्लस जो है आपको देखने में मिलता है। और उसी के साथ हेडरूम अगर आप चेक करें तो अच्छा हेडरूम है, फाइव एट मेरा हाइट है, तो कंफर्टेबली हम लोग यहाँ पे दो लोग बहुत कंफर्टेबली बैठेंगे, तीन थोड़ा सा एडजस्ट करके बैठेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगा। अब इसी के साथ अगर सामने चले, दरवाज़ा खोल लेते हैं। कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर ऑब्वियसली इस वेरिएंट में आपको नहीं दिया जाता है, इस प्राइस में हम एक्सपेक्ट भी नहीं करते। तो फर्स्ट इंप्रेशन में कुछ ऐसा जो है आपके पास रहने वाला है। बट यहाँ पे अगर आप देखते हैं ना तो वेलकम फीचर भी काफ़ी मस्त ही लगता है। यहाँ पे चाबी को आ, मैं यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ और यहाँ पे भी वही चीज़ है, थोड़ा सा आपको एक हार्ड प्लास्टिक है। चारों पावर विंडो का कंट्रोल्स आपको जो है पे देखने में मिल जाता है। ग्रैब हैंडल हो गया, इसका क्वालिटी ना हार्ड है यार, बेटर होना चाहिए। बाकी यहाँ पे आपके पास बॉटलर है, स्पीकर आपको दिया जाता है। और यहाँ से आपको जैसे बोल रहा था पावर विंडोज़ जो है वो बेसिकली ओ जो है इनको आप आराम से एडजस्ट कर सकते हो दोनों साइड वाला। यहाँ पे आप जो है हाइट एडजस्ट भी कर सकते हो, तो ये भी एक प्लस है। बाकी यहाँ पे आपको बता ही दिया कि दोनों फ्यूल लीड और बूट खोल सकते हो। डेड पेडल आपको दिया जाता है, यहाँ पे स्पेस है तो कॉइन्स और छोटा मोटा चीज़ें रख सकते हो। इन एंड आउट ना टियागो में स्मूथ है, बिल्कुल दिक्कत नहीं है। अंदर आते ही जो कुछ विजिबिलिटी है, थोड़ा सा गाड़ी गंदा है क्योंकि बारिश हो रहा है हमारे यहाँ पे, आ, तो कुछ ऐसा आपको जो है विजिबिलिटी बेसिकली देखने में मिल जाता है। आई हाइट पे फ़ोन है, आ, तो यहाँ पे जो है डैशबोर्ड अच्छा लगता है, बट वही है थोड़ा सा हार्ड प्लास्टिक है, बट क्योंकि टेक्सचर प्लास्टिक है ना तो कोई दिक्कत नहीं। बट ये जो है टाटा है, मारुति या फिर ह्युंडई वाला हल्का प्लास्टिक नहीं है। बाकी स्मूथ ओपनिंग तो है ही, अलग से आपको जो है कंपार्टमेंट्स है ये तो आपको मिलता ही है। डिजिटल स्पीडोमीटर आपको जो है पे दिया जाता है, माइलेज और वो सब चीज़ यहाँ पे शो करता है। राइट साइड में आपका लाइट्स के कंट्रोल और लेफ्ट में आपका वाइपर कंट्रोल रहने वाला है। और यहाँ पे आपका जो बेसिकली मल्टीमीडिया कंट्रोल्स है ना, volume, mode control, Bluetooth connect, वो सब आप कर सकते हैं। क्रूज कंट्रोल आपको इस वेरिएंट में नहीं है, टॉप मॉडल में बेसिकली जाना होता है। मैनुअल एसी आपको यहाँ पे देखने में मिल जाता है, बट इनका बटन क्वालिटी थोड़ा बेटर होना चाहिए यार, नॉब थोड़ा हल्का लगता है। इसी के साथ अगर आप म्यूजिक सिस्टम देखते हैं, हरमन का सिस्टम है, ठीक है, इस बजट के हिसाब से जो टच स्क्रीन है अच्छा आपको दिया गया है। एंड्रॉइड एप्पल कारप्ले दोनों चीज़ सपोर्ट करता है। साउंड आउटपुट बहुत बेहतरीन है, उसमें कोई भी कंप्लेन नहीं है। यहाँ पे हैजर्ड लाइट का कंट्रोल क्रोम आपको यहाँ पे देखने में मिल जाता है। ये भी सॉफ्ट ही है। अगर आप यहाँ पे कवर्स या फिर लेदर्स नहीं भी लगवाते हो ना तो भी मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत आपको होने वाला है। बाकी ये एसी वेंट्स का जो डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा लगता है। बाकी नीचे अगर आप देखते हैं ट्वेल्व वोल्ट पावर सॉकेट है, यूएसबी दिया गया है, स्पेस है, तो फ़ोन आप आराम से रख सकते हो। लेकिन आज के दिन फर्स्ट चार्जिंग एक यूएसबी डायरेक्ट चार्जिंग होना ही चाहिए। ट्वेल्व वोल्ट है वैसे, कन्वर्ट आपको करना होगा। बाकी अगर आप देखते हैं फाइव प्लस रिवर्स गियर आपको दिया जाता है। अगर मैं यहाँ पे रिवर्स लगाऊँ तो यहाँ पे आपके पास कैमरा है जो कि एडप्टिव है, मतलब एडजस्टेबल है बेसिकली। गाइडलाइंस जो है वो आपको देखने में मिलता है। लेकिन वही है, कैमरा थोड़ा सा लो क्वालिटी का है। बाकी दो आपको कप होल्डर है, सेंटर में भी एक छोटू है और कुछ ऐसा है, कोई आर्मरेस्ट नहीं है। कंफर्टेबल है। सीट्स की बात करें, काफ़ी कुशनी सीट्स आपको जो यहाँ पे देखने में मिलता है। तो comfort wise, seating wise, suspension wise भैया इसको टक्कर नहीं दे सकते, चाहे आप स्विफ्ट की बात करें, नियोस की बात करें। इंजन की बात करें, वन पॉइंट टू थ्री सिलेंडर आपको जो है नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन देखने में मिल जाता है। देखिए B S six phase two है, थ्री सिलेंडर है, थोड़ा सा अब भी आपको नॉइज़ वाइब्रेशन है, बट अगर आप कैबिन में बात करें, ऑन ड्राइव बात करें, तो वहाँ पे आपको कोई भी कंप्लेन नहीं होगा। डेफिनेटली आप जो है कंसिडर कर सकते हैं। कोई भी कंफ्यूजन है आप हमें कमेंट में या फिर Insta पे डीएम कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय होम, बाय गाइस।